जय हिंद दोस्तों, मैं सुनील तिवारी आप लोगों का स्वागत करता हूं अपने इस Hi-tech Kisan परिवार पर। दोस्तों, व्यस्तता के कारण बहुत दिनों से वीडियो नहीं डाल पाया, लेकिन इस पीरियड में आप लोगों के फ़ोन कॉल्स और आप लोगों के से बात करने के बाद एक चीज़ महसूस हुई, जिस पर हमने सोचा कि आप लोगों को एक वीडियो के माध्यम से अपडेट दे दें। जो भी हमारे व्यूअर हैं, जो भी हमारे चैनल से जुड़े हुए हैं, उनको इस बात की जानकारी होनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा जो है कन्फ्यूज़न हो रहा है और बहुत ज़्यादा लूट हो रही है, भ्रष्टाचार हो रहा है, जिसके बारे में जागरूक करना ये मेरा दायित्व भी है। और हमने सोचा इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बता दें, जिससे और लोगों को भी इस चीज़ की जानकारी हो जाए कि क्या समस्याएं आ रही हैं। दोस्तों, आजकल आप आजकल आप लोगों ने महसूस किया होगा कि जो व्यक्ति biofloc का सामान बेच रहा है वही सीड भी बेच रहा है, वही सब कुछ कर रहा है, और सीड को लेकर बड़ी शिकायतें आ रही हैं। और सीड biofloc या Fish farming में एक ऐसी चीज़ है जिसपे आपका पूरा कल्चर रन करता है और बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है भाई। जैसे कि आप एक इमारत बनाते हो, अगर उसका बेस अच्छा नहीं होगा, उसका बुनियाद अच्छी नहीं होगी, तो वो इमारत कभी उस पर अच्छी इमारत नहीं बन सकती है और वो किसी भी समय धराशायी हो सकती है। ठीक उसी प्रकार है जो है Fish farming में, Machli palan में सीड का काम, क्योंकि सीड पे ही कल्चर डिपेंड करता है। और अगर आपके ने सीड मैनेजमेंट अच्छा नहीं किया तो आगे चल के आपको समस्याएं आएंगी और उस समस्याओं के कारण आप डिमोरलाइज होगे, हताश होगे, आपको लगेगा ये कल्चर सफल नहीं है, दुनिया भर की बातें आपके दिमाग में आएंगी। उससे अच्छा है कि आप, कुछ लोग होते हैं कि धोखा खाने के बाद सीखते हैं और कुछ होते हैं धोखा खाने से पहले ही दूसरों की गलतियों से सीख लेते हैं। तो हमने सोचा कि इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बता दिया जाए, जिससे आप लोग ये जो करप्शन हो रहा है इससे अपने आप को बचा सकें, अपने आप को जागरूक कर सके और इस तरह के धोखेबाजों के जाल में ना फंसें और अच्छा सीड लेके आप अपने अच्छा से कल्चर, अच्छे प्रकार से कल्चर कर पाएँ। दोस्तों, मैं एक घटना का जिक्र करना चाहता हूं इस वीडियो के माध्यम से। हैं तो कई घटनाएं हमारे नॉलेज में, लेकिन एक घटना हम आप लोगों से शेयर करना चाहते हैं। और एक हमारे मित्र हैं, उन्होंने अभी एक दिल्ली की पार्टी है, नाम भी मैं उनको बता देता हूं, और उनका नाम है आर एस पॉलीमर, आप लोग सुने भी होंगे। वो पीवीसी और टारपोलिन और एरिएशन का काम उनका अच्छा चलता है और अच्छे प्रोडक्ट भी वो देते हैं। लेकिन थोड़े से पैसे के लालच में आकर वो सीड का काम भी करने लग गए हैं। ये गलती उनकी नहीं है, ये गलती हम लोगों की है। हम लोग बिना नॉलेज के, बिना जानकारी के हम लोग भी कल्चर स्टार्ट कर देते हैं और ऐसे लोगों को प्रमोट करते हैं कि हम वो मजबूर होके ऐसा काम करने पे विवश हो जाते हैं तो पैसे की लालच में और कोई बात नहीं है इसमें। तो उन्होंने एक हमारे मित्र को जो है सीड दे दिया और सीड में जो बात हुई है कि वो कहे कि हम तीन इंच का सीड देंगे आपको और इतने लाइन का बच्चा होगा। लेकिन बाद में जब सीड की डिलीवरी हुई और डिलीवरी भी उन्होंने जिस टाइम को कहा था उस टाइम पे ना देके उसके दो, दो चार दस दिन बाद दिया और सीड तीन इंच का कह के वो फ्राई साइज का बच्चा उन्होंने दे दिया। भाई वो किसान, वो फार्मर को इस बात की नॉलेज नहीं है। आप आप उसने तो पैसा दे दिया, आपने उसको सीड ला के दे दिया, अटेंडम में वो ये नहीं सोच पाता है कि अब हम इस सीड का क्या करें। पहली प्राथमिकता तो उसका ये होता है कि चलो हमारे पास सीड आया है, नॉलेज नहीं है, वो उस सीड को लेके ही खुश हो जाता है। पहला काम वो करता है उसको कैसे सरवाइव कराएं, उसको कैसे कल्चर को आगे बढ़ाएं, क्योंकि नया आदमी होता है, Machli palan के बारे में उसको जानकारी नहीं होती है, तो उसका ये लोग गलत तरीके से बेनिफिट उठाते हैं। अब वो सीड ले लिया, सीड लेके उसने अपने टैंक में डाल दिया और उसके बाद उसमें भाई साहब मोर्टेलिटी चालू हो गई। मोर्टेलिटी चालू होने का मतलब ये हुआ, अच्छा सीड तो डाल दिया, फिश मरने लगी, तो उस बंदे ने उनको फोन किया। फोन करने के बाद वो जो भी इसको रिस्पांस दिया हो और बताया उनको जैसा भी, उस बंदे ने वैसे वैसे उसका फॉलो किया, लेकिन समस्याएं तब भी समाप्त नहीं हुई और नियर अबाउट आज की डेट में उनकी सारी मछलियां मर चुकी हैं। ये घटना मैं इसलिए बता रहा हूं आप लोगों को कि इससे आप लोग सीख लें। आप लोग इस तरीके से गलती जो हमारे मित्र ने की है उससे आप लोग बचें और आप लोगों का कल्चर में इस तरह का कोई नुकसान ना उठाना पड़े, इसलिए इस घटना का मैंने जिक्र किया है। तो दोस्तों हुआ क्या उसमें कि अब उस बंदे ने तो सीड ले लिया और नॉलेज भी उसको नहीं था, और नॉलेज उनको भी नहीं था जिनसे उन्होंने सीड लिया है, क्योंकि उनका काम तो सीड बेचने का है नहीं, वो तो थोड़े से पैसे के लालच में सीड भी उनको देने के लिए राजी हो गए, उन्होंने कहीं से मंगाया। भाई उनका भी दोष नहीं है क्योंकि सीड का काम उनका नहीं है।
वो हम आ, दो पैसे कमा लेंगे हमसे आपसे, इस उद्देश्य में उन्होंने सीड मंगा के उसको दे दिया। और जब सीड मंगाने के बाद प्रॉब्लम आई तो उस बंदे ने उन्हीं से फोन करके राय लिया। भाई जिस आदमी को Fish farming की नॉलेज नहीं है, जिसको जरा सी भी जानकारी नहीं है, वो आपको क्या बताएगा कि भाई फिश मैनेजमेंट कैसे करना है। अब उस बंदे ने उसको जो जो बताया बिल्कुल गलत बताया, थोड़ा बहुत कहीं से नॉलेज लेके उन्होंने बताया, लेकिन समस्याएं वो नहीं थी जो उन्होंने ट्रीटमेंट बताया उसकी। इस वजह से सुधार के बजाय और भी प्रॉब्लम जनरेट हो गई और फिशेज आज की डेट में सारी फिशेज मर गई। तो ये घटना इसलिए मैं आप लोगों से जिक्र कर रहा हूं कि आप लोग जब भी सीड खरीदें, एक रजिस्टर्ड फर्म से खरीदें, हैचरी से खरीदें और उसके बारे में थोड़ी सी नॉलेज कर लें अच्छे से, तभी सीड खरीदें। आप कहीं ऐसे भ्रष्ट जो है लोगों के जाल में ना आ जाएं कि आप लोग का पूरा नुकसान हो जाए। ये बताने का इस वीडियो के माध्यम से मैं यही बताना चाहता हूं कि आप लोग थोड़ा सा प्रयास करके, थोड़ी सी जागरूकता दिखा के अच्छा सीड खरीदें, चाहे वो एक पैसा, दो पैसा, दस पैसा, एक रुपए आपको कॉस्टली पड़े, वो आप अफोर्ड कर पाए, कर दें एक बार। उसमें प्रॉब्लम नहीं है कि एक रुपए महंगा मिल जाएगा, लेकिन आप लोग उसी पे कल्चर का चलना है तो आपको एक रुपए महंगा पड़ेगा, लेकिन आपका ये तो रहेगा कि आपकी श्योरिटी तो रहेगी ना। आप लोग उनसे बिल ले लें, जहां से भी आप सीट लेते हैं आप उनसे बिल जरूर मांग लें। आप लोग पहले से ही क्लियर कर लें कि भाई हमारे हमें आप मैं पैसा दे रहा हूं तो मुझे कितने कितने लाइन का बच्चा मिलेगा, क्या आ, साइज होगा, ये सब चीज़ें उसके बारे में डिटेल आप पहले क्लियर कर लें, उसके बाद आप लोग सीट खरीदें, नहीं तो आप लोगों को लॉस हो जाएगा। इससे थोड़ा सा आप लोग ज़रूर इस पर कंसंट्रेट करें, इस पर ध्यान दें और इस धोखेबाजी से आप लोग अपने आप को बचाएं। नहीं तो जिस हिसाब से आज मैं महसूस कर रहा हूँ, मैं देख रहा हूँ अपने आसपास भी और आप लोगों के फ़ोन कॉल से भी, कई फार्मर से हमारी दिन में बातें होती हैं उनके माध्यम से भी, तो ये हो रहा है कि सीड के नाम पे काफ़ी जो है धोखाबाजी की जा रही किसानों के साथ। तो आप लोग थोड़ा सा जल्दबाजी ना करें, दो दिन, चार दिन, दस दिन, पंद्रह दिन, महीने लेट ही आप कल्चर स्टार्ट करें, लेकिन आप लोग थोड़ी सी उसकी नॉलेज लेके प्रॉपर वे में ही कल्चर को स्टार्ट करें, नहीं तो आपका नुकसान होना तय है, फिर उसको कोई बचा नहीं सकता है। आप लोगों को मेरी बात समझ में आ रही होगी, और अगर अभी हमारी बात समझ में आ जाएगी तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप लॉस उठा के तब हमारी बात समझ में आएगी कि तिवारी जी सही कह रहे थे। दोस्तों, वीडियो यही बनाने का मेरा यही मकसद था और इसी उद्देश्य से मैं ये वीडियो बनाया कि आप लोग इसमें जागरूक हो जाएं। और दोस्तों, जो आदमी जिस काम का स्पेशलिस्ट है उसको वही काम करने करने दें ना। आप इसको खिचड़ी बना दे रहे हैं लोग, भाई मैं सब आ, सब चीज़ें बेचने के चक्कर में ऐसी चीज़ें आप लोग को दे दे रहे हैं कि जिसका कोई वजूद ही नहीं है, जिसका कोई अस्तित्व ही नहीं है, जिसका कोई जानकारी ही नहीं है, आप लोग को ऐसा सामान दे दिया जा रहा है ना। तो इस सब चीज़ों को आप लोग थोड़ा सा अच्छे से प्रिपेयर होके, थोड़ा सा डीप नॉलेज लेके तभी कार्य को आगे बढ़ाएं, तो आप लोगों को इन समस्याओं से निजात मिल सकता है। और इस विषय में और किसी की कोई क्वेरीज हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं और हम आप लोगों को ज़रूर हेल्प करने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं और हेल्प भी करते हैं जितना अपना नॉलेज है। और दोस्तों, इस वीडियो को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। हम जो बताना चाहते थे आप लोगों को हमारी बात समझ में आ गई होगी। मिलते हैं बहुत जल्दी अगले वीडियो में आप लोगों से, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।